मैं CA Puneet Jain आपका स्वागत करता हूं आपके अपने यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों आज की वीडियो लेटेस्ट जजमेंट को लेकर है। जीएसटी में एक लेटेस्ट जजमेंट आया है जो कि एसएससी के फेवर में आया है और यहाँ पर जो है एसएससी को काफी बड़ी रिलीफ प्रोवाइड की गई है। वीडियो को पूरा एंड तक देखिएगा, समझिएगा और हो सकता है कि इस केस के जो फैक्ट्स हैं वो आपके केस से भी सिमिलर हो, आप इसका यूज कर पाएंगे। अब यहाँ पर आपको इसमें काफी हेल्प मिलने वाली है नोटिस के रिप्लाई में भी और दूसरा जब आप जो है अपील फाइल कर रहे होंगे। तो यहाँ पर एक नोटिस है जो कि एक्सेप्ट किया गया है, रेस्पोंडेंट एक्सेप्ट किया है डिपार्टमेंट की तरफ से, रन काउंसिल है। उसके बाद जो है यहाँ पर अब समझिएगा केस के फैक्ट्स क्या थे। यहाँ पर जो है पिटिशनर ने कहा, रिट पिटिशन में रिक्वेस्ट किया कि सर एक इम्पंज शोकॉज नोटिस पहले पास हुआ सिक्स्थ ऑफ सितंबर को कि 6 सितंबर को ये शोकॉज नोटिस यहाँ पर इशू हुआ। फिर इसके बाद एक और शोकॉज नोटिस भेजा गया जिसके थ्रू जो है सेक्शन 73 में डिमांड क्रिएट की गई। अब जो पेटिशनर है उन्होंने कहा कि जो ये शोकॉज नोटिस है ये लॉ के अकॉर्डिंग नहीं है। वो ऐसा क्यों कहा, अब यहाँ पर वो भी चीज आपको कंफर्म होगी। जो सेकंड वाला नोटिस यहाँ पर भेजा गया है उसके अकॉर्डिंग यहाँ पर जो है डिमांड क्रिएट की गई है, लेकिन जो पहले वाला नोटिस था, मतलब जो 6 सितंबर वाला नोटिस था, उसको यहाँ पर डिपार्टमेंट ने विड्रॉ कर लिया और उन्होंने कहा कि जो हमने बाद वाला नोटिस भेजा है ना उसको हम यहाँ पर एडजुकेट करेंगे। तो ऐसा काफी सारे केस हैं जिसमें डिपार्टमेंट ने किसी भी फाइनेंशियल ईयर के लिए मल्टीपल नोटिस भेज दिए और जो एडजुकेट किया वो पहले या दूसरे को लेकर नहीं, लास्ट वाला जो भेजा था जिसमें काफी सारे पॉइंट्स उन्होंने रेज किए थे उसके बेस पर एडजुकेशन कर दिया और उसी के लिए डिमांड क्रिएट कर दी। अब यहाँ पर जो रेस्पोंडेंट की तरफ से यानी कि जीएसटी डिपार्टमेंट की तरफ से लर्न काउंसिल है, उन्होंने कहा कि सर जो ऑर्डर है वो तो बिल्कुल टाइम लिमिट के अंडर में पास हुआ है और उसके अगेंस्ट में जो शोकॉज नोटिस है वो भी प्रॉपरली एडजुकेट हुआ है। उन्होंने ऑर्डर की कॉपी और जो प्रॉपरली सबमिशन थे वो वहां पर सबमिट की। लेकिन अब जो डिमांड क्रिएट की गई है पेटिशनर के अगेंस्ट में, उसमें ये पॉइंट लिखा गया है। पहले ऊपर वाला पॉइंट है जो कि एक वैलिड पॉइंट है, यहाँ पर ये आपको पॉइंट मिलेगा अगर आपके फैक्ट्स भी यहाँ पर सिमिलर होंगे। सेकंड पॉइंट है कि जो ऑर्डर पास हुआ है उसमें ये लिखा गया है कि जो पेटिशनर ने रिप्लाई सबमिट किया है वो कॉम्प्रहेंसिव और सपोर्टेड नहीं है सफिशिएंट डॉक्यूमेंट। तो ऐसे तो काफी सारे केस में हो रहा है। जीएसटी में जो भी ऑर्डर पास हुए हैं, आप देखिएगा जो आपके अगेंस्ट में ऑर्डर पास हुए होंगे उसमें यहाँ पर ये चीज लिखी गई होगी जब भी आपने रिप्लाई सबमिट किया होगा कि आपका जो रिप्लाई है वो प्रॉपर नहीं है, या वो अलग अलग लैंग्वेज में आएगा कि वो एक्सेप्टेबल नहीं है, या फिर वो ऐसा भी हो सकता है कि आपने जो है प्रॉपरली सारे डॉक्यूमेंट्स अपलोड नहीं किए हैं। तो उस केस में प्रॉपर ऑफिसर को ये बताना पड़ेगा, तो ये रीजन ऑर्डर पास करना पड़ेगा कि आप बताइए क्या ऐसा डॉक्यूमेंट है जो कि यहाँ पर सबमिट नहीं हुआ है या क्या पूरा क्या सबमिशन जो है वो बाकी रह गया है, तभी तो जो एसएससी है वो अपना फर्दर सबमिशन कर पाएंगे। लेकिन उसके साथ साथ यहाँ पर यह भी लिख दिया जाता है कि ठीक है आप जो है इसमें कुछ एक्सप्लेन नहीं कर पा रहे, ना ही कोई जस्टिफाई कर पा रहे अपने रिप्लाई को।
और उसके बाद जो है ऑर्डर पास कर दिया जाता है। लेकिन काफी केस ऐसे भी हैं जहाँ पर आपको अपॉर्चुनिटी प्रोवाइड की जाती है सेक्शन 75(4 में कि आप आइए पर्सनल हियरिंग के थ्रू हमें यहाँ पर एक्सप्लेन कीजिए। तो आप वो जो प्रोविजन है उसको जरूर अवेल कीजिएगा। आपके पास जो भी रिमाइंडर आए आप अपने डॉक्यूमेंट को सबमिट करें। अगर वन टाइम में पूरे सबमिट नहीं हो पा रहे हैं डॉक्यूमेंट्स तो आप उसको पार्ट पार्ट में भी सबमिट कर सकते हैं। लॉ में इसके लिए प्रोविजन है जीएसटी लॉ में भी कि जहाँ पर आपको टाइम नहीं मिल पा रहा है कि आप प्रॉपर डॉक्यूमेंट जो है अपने अरेंज नहीं कर पाए हैं तो आप एडजर्न भी करा सकते हैं नोटिस की date. Reference may be had to reply filed by the petitioner to the show cause notice which shows that the reply is detailed and comprehensive. Honorable Court ने उस चीज को कंसीडर किया, पेटिशनर ने सबमिट किया कि देखिए सर हमने जो है कॉम्प्रिहेंसिव रिप्लाई किया है और वो भी पॉइंट टू पॉइंट रिप्लाई किया है, जिसके अगेंस्ट में शोकॉज नोटिस इशू किया गया था हमने उसका प्रॉपर रिप्लाई किया है। अब उन्होंने कहा कि अपेरेंटली ऐसा दिखता है कि प्रॉपर ऑफिसर ने जो है इनके द्वारा जो रिप्लाई सबमिट किया गया है उसको कंसीडर ही नहीं किया है। ये फ्रंट पे ही दिख रहा है, उस वाले ऑर्डर के फ्रंट पे प्रॉपर ऑफिसर ने जिस तरीके से लिखा है कि आपके डॉक्यूमेंट प्रॉपर नहीं है, सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट नहीं लगे हैं, आप इसमें कुछ नहीं कहना चाहते हैं, तो वो चीज सही नहीं है। और जो ऑर्डर पास हुआ है वो ऐसे ही पास कर दिया गया है, बिल्कुल लास्ट डेट पे ऑर्डर पास हुआ है। Consequently we are of the view that the date order can not be sustain. इसलिए ऑनरेबल कोर्ट ने कहा कि यह सस्टेन नहीं करना चाहिए और इसको क्वेश किया and is accordingly set aside. उसके बाद जो है सेट असाइड कर दिया। मैटर जो है प्रॉपर ऑफिसर को फिर से रेमिट बैक किया गया है। उन्होंने कहा गया है कि ठीक है, जो शो कॉज नोटिस आपने लास्ट में भेजा है उसी को आप अकाउंट फॉर कीजिए और उसके अगेंस्ट में जो रिप्लाई इन्होंने सबमिट किया है उसको प्रॉपरली कंसिडर कीजिए। फर्दर अगर आपको ये लगता है कि कोई डॉक्यूमेंट इनकी तरफ से रह गया है तो आप उसको ले लीजिए, कोई आपको क्लैरिफिकेशन लगता है वो क्लैरिफिकेशन भी इनसे ले लीजिए। उसके बाद इनको इंटीमेट कीजिए पेटिशनर को कि आपने जो ये डॉक्यूमेंट या जो क्लैरिफिकेशन दिया है ये प्रॉपर नहीं है, इसमें क्या कमी है, ताकि आप इनसे प्रॉपरली लें जब तक कि, अ, पेटिशनर जो है सबमिट करने से मना ना कर दे कि जी हमारे पास अब फर्दर कोई डॉक्यूमेंट नहीं है। ठीक है, उसके बाद प्रॉपर ऑफिसर जो है स्पीकिंग ऑर्डर पास करे, इनको पर्सनल हियरिंग की अपॉर्चुनिटी भी दें और उसमें 4 वीक्स का टाइम यहाँ पर प्रोवाइड किया जाए। The issue of jurisdiction as well as validity of show cause notice is left open. ये जो वैलिडिटी वाला पॉइंट था इस पर कोई भी जजमेंट नहीं आया है। जैसा उन्होंने कहा था ना कि, अ, पहले फर्स्ट नोटिस भेज दिया फिर उसके बाद सेकंड नोटिस भेज दिया, तो वो अभी यहाँ पर ओपन है, उसको डिसाइड नहीं किया गया है। Needless to state in case of petitioner still aggrieved by any order. है कि अगर फिर भी आप पेटिशनर को ऐसा लगता है कि जो ऑर्डर इन्होंने पास किया है तो वो लॉ के अकॉर्डिंग जितनी भी रेमेडीज अवेलेबल है वो उनको एंटाइटल कर सकते हैं। ठीक है, इसका मतलब है कि वो अपील भी फ़ाइल कर सकते हैं हिस्ट्री में, रिट पिटिशन फ़ाइल कर सकते हैं। यहाँ पर उनको ये चीज कंफर्म की गई है, मतलब प्रॉपर ऑफिसर उसके साथ साथ पेटिशनर के दोनों के यहाँ पर राइट्स को रिजर्व रखा गया है, उनकी जो पावर्स है उनको सिक्योर किया गया है प्रॉपर ऑफिसर की, कि वो फिर भी सब चीजें कंसिडर करते हुए लॉ के अकॉर्डिंग यहाँ पर जो है अब ऑर्डर पास करेंगे। तो ये लेटेस्ट जजमेंट था जिसमें दो तीन पॉइंट्स कवर कर लिए गए हैं। जो मैंने वैलिडिटी वाला पॉइंट बताया था वो अब यहाँ पर ओपन है। तो अगर इसमें कोई फर्दर जजमेंट्स में कुछ ऐसा आता है किसी अदर जजमेंट में कि एक नोटिस के बाद दूसरा नोटिस जो इनवैलिड होगा, तो यहाँ पर आपको वीडियो में जरूर मिलेगा। इसी टाइप के काफी सारे वीडियोज मेरे यूट्यूब चैनल पर अवेलेबल हैं। चैनल का जो पर्पज है फुल्ली एजुकेशनल है, तो आप चैनल को सब्सक्राइब करें या ना करें, वीडियो जरूर देखें, आपको हंड्रेड परसेंट बेनिफिट होगा। ये वीडियो देखने के लिए thank.